दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj ki Baat के साथ मैं Urmilesh. इस वक्त उत्तर और मध्य भारत जो है, खासकर जो हिंदी क्षेत्र है, हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, चारों तरफ बाबा ही बाबा नजर आ रहे हैं। Madhya Pradesh और Chhattisgarh में तो गुरु और चेला उतर गए हैं दोस्तों। Raipur में बाबा धीरेन्द्र गर्ग उर्फ धीरेन्द्र शास्त्री, Bageswar dham सरकार, वो अपने नाम के आगे सरकार लगाते हैं, धीरेन्द्र शास्त्री Bageswar dham सरकार, अपने तरह तरह के बयानों और करतबों की झड़ी लगाए हुए हैं। तो भोपाल में अगर देखिए तो उनके गुरु महाराज आ गए हैं, उनका भी बहुत लंबा नाम है, रामानंदाचार्य स्वामी राम भद्राचार्य, वो भी गरज रहे हैं। हमने विभिन्न राज्यों में काम कर रहे अलग-अलग मीडिया संस्थानों के अपने दोस्तों से बात की, जो खासकर जो पत्रकार हैं, और उनसे खबर ली तो पता चला कि इन दिनों अचानक बाबाओं के प्रवचनों और भाषणों के प्रोग्राम जो हैं उसमें बहुत तेजी आ गई है। Chhattisgarh, Madhya Pradesh, यूपी, बिहार, झारखंड, हरियाणा और राजस्थान में इनकी संख्या सबसे ज्यादा पाई गई है। ये अलग बात है कि इनमें सबसे अधिक चर्चा छतरपुर वाले जो नौजवान बाबा हैं धीरेन्द्र गर्ग शास्त्री, उनकी ज्यादा हो रही है। और अगर देखा जाए तो वही इस समय स्टार अट्रैक्शन है। ये कहना आज मैं सही बता रहा हूं, बहुत कठिन है कि इस वक्त अगर 4-5 दिनों का हाल देखिए तो ये तय करना बहुत कठिन है कि ये जो शास्त्री महाराज हैं, जो धीरेन्द्र शास्त्री, इनकी कवरेज ज़्यादा है मीडिया में, खासकर टेलीविज़न में, या अपने देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी का ज़्यादा है। दोनों कंपीट कर रहे हैं। ये, ये, ये बिल्कुल आ, कुछ दिन तो ऐसा लगा कि बाबा प्रधानमंत्री से भी ज़्यादा ऊपर आ गए हैं कवरेज के मामले में। तो इनके कवरेज के आगे Rahul Gandhi की पदयात्रा हो या बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सद्भावना यात्रा हो, टीवी पुरम में इनकी झलक तक नहीं दिखाई देती है। पर एक बाबा सब पर भारी है, डरिए मत, वो वक्त भी आ सकता है जब ऐसा ही कोई बाबा भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए अपनी उम्मीदवारी घोषित कर दे, बशर्ते चुनाव लगातार होते रहें, कोई ब्रेक ना आए। मेरे दिमाग में दोस्तों ये सवाल उभर रहा है कि बाबा और स्वामी पहले भी हमारे हिंदी भाषी क्षेत्र में प्रवचन या कोई ना कोई कथा कहने अवतरित होते रहते थे, लेकिन इस बार जो दिखाई दे रहा है वो पहले से कई मामलों में बिल्कुल अलग है। इन स्टार बाबाओं को Mainstream Media, खासकर टीवी पुरम, किसी बड़े नेता की तरह या कई नेताओं से भी ज्यादा महत्व देकर कवर कर रहा है। इन्हें वीवीआईपी सुरक्षा और सुविधा मिली हुई है। कुछ एक राज्यों में तो बाबाओं को मंत्री या मंत्री तुल्य पद तक दिए गए हैं। यानी मैं कुछ ऐसे राज्यों की बात कर सकता हूं दोस्तों, Madhya Pradesh में एक, एक वक्त था अभी कुछ ही वर्ष पहले कि एक बाबा बाकायदे एक मंत्री तुल्य पोजीशन पे थे।
इसी संदर्भ में देखें तो आप देखें और कई कई अपने स्टेट्स को आप झांक लीजिए, वहाँ भी आपको ऐसे तमाम बाबा मिल जाएंगे जो पदों पर हैं सरकार में। तो इस संदर्भ में मेरे दिमाग में जो सवाल उठता है कि धीरेन्द्र शास्त्री जी का अभ्युदय ये एक संजोग है या उपयोग है, ये धर्म है या राजनीति है, धर्म का राजनीतिक चेहरा है या धर्म या राजनीति की का हिंसक चेहरा है। छतरपुर के इस छुटभैये बाबा के मध्य और उत्तर भारत के स्टार बाबा बनने की कहानी अपने आप में चमत्कृत करने वाली है। अनटोल्ड स्टोरी है अभी तक ये। हालांकि छोटे-छोटे कुछ वीडियोस में ये इनकी कथा आई है। सूखा, पिछड़ापन, भूख, बेकारी और, और, और लाचारी, इन सब के लिए जो चर्चा में रहने वाला Madhya Pradesh का छतरपुर एरिया है, अगर उसको आप देखें तो वहाँ बाबा का जो नया Bageswar dham आश्रम है, वहाँ जमीनों के भाव Raipur और भोपाल से भी ज़्यादा बताए जा रहे हैं। इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं क्योंकि बाबा का जलवा है, बाबा स्टार अट्रैक्शन बन गए हैं। जब वो नेशनल मीडिया में आए, उसके पहले लोकल स्तर पर बहुत सारे वीडियो वाले, बहुत सारे कुछ धार्मिक चैनल उनको चलाए हुए थे, तो 4-5 साल से वो लोकल लेवल पर काफ़ी अच्छी पोजीशन में थे। लेकिन नेशनल अगर कहा जाए या उत्तर भारतीय अगर कहा जाए तो अट्रैक्शन जो उनको मिला है हाल में मिला है। दोस्तों, क्या ये महज संयोग है कि जिस वक्त हर टीवी चैनल अपने एंकर को जोशीमठ भेजने के लिए मजबूर हो गया था, उसी समय Raipur वाया nagpur baba dhirendra shastri की कहानी उछल पड़ी और जोशीमठ वाले रिपोर्टरों को Raipur भेजा जाने लगा। क्या यह भी संजोग है कि बाबा nagpur में अपने निर्धारित कार्यक्रम से 2 दिन पहले भाग खड़ा हुआ, सौजन्य श्याम मानव, तो वो सीधे Raipur कूच कर गए, जहां उनके समर्थक पहले से ही तैयारी कर रहे थे। इसी दौर में भाजपा के सांसद बृजभूषण सिंह पर देश की अनेक महिला कुश्ती खिलाड़ियों ने यौन अपराध में लिप्त रहने का आरोप लगाते हुए जंतर मंतर पर दोस्तों धरना भी दिया था। महंगाई, बेहाली और बेरोजगारी के खिलाफ हर जगह के आम लोग स्थायी तौर पर शासन से नाराज हैं। ऐसे माहौल में कोई बाबा अगर अपेक्षाकृत किसी पिछड़े इलाके में जाकर सामने आए कुछ चुनिंदा लोगों के रिश्तेदारों को नाम या काम बताने लगे, बीमारों या दिखा, दिखावा कर रहे लोगों को भूत प्रेत से मुक्त करने का दावा करने लगे, तो अनेक लोगों के लिए अच्छा खासा तमाशा तो वो बन ही जाता है। सवाल उठता है, इन दिनों ऐसे करतबों और प्रवचनों के लिए Raipur और भोपाल को ही क्यों चुना गया है? हमारी आज की स्टोरी की सबसे जो महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, वो ये है कि आखिर इनको आज ही क्यों चुना गया, ये पहले क्यों नहीं मैदान में उतरे?
जानते हैं दोस्तों हम सब कि 2023 में जिन राज्यों के चुनाव होने हैं उनमें दो राज्य Chhattisgarh और Madhya Pradesh भी हैं। 2023 के विधानसभा चुनाव में विपक्ष के लिए जहां जीतने की सर्वाधिक संभावना मानी जा रही है, उनमें दक्षिण का अगर कर्नाटक है तो हिंदी क्षेत्र के Chhattisgarh और Madhya Pradesh भी शुमार हैं। तो क्या इसीलिए स्टार बाबा को अपना स्टारडम दिखाने के लिए Raipur ज्यादा जरूरी जगह नजर आया? बाबा ये भी नहीं कह सकते कि नो नो, वो तो ये तो शुद्ध धर्मात्मा का मामला है, ये हमारा जो काम है उसका कोई लेना देना सियासत से नहीं है, शुद्ध धर्मात्मा। दोस्तों, ये शुद्ध धर्मात्मा कभी विपक्षी दलों और उनके नेताओं का मजाक ही नहीं उड़ाता। उस, उसके लिए सारे राजनेता एक जैसे होते हैं। अगर देखा जाए तो कोई भी धर्मात्मा वो सिर्फ विपक्ष के लोगों का मजाक नहीं उड़ाता है, उसके लिए तो सारे राजनेता एक जैसे हैं। अगर मजाक ही उड़ाना है तो पूरी राजनीति का मजाक उड़ाए, वो समाज के साथ खड़ा हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं। धीरेन्द्र शास्त्री के अंट शंट अल्फाजों को अब तक जिन नेताओं ने अपना समर्थन दिया है, ये भी महज संयोग नहीं है। उनमें Chhattisgarh और Madhya Pradesh के शीर्ष भाजपा नेताओं के अलावा विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के नेता सबसे ज्यादा हैं। अयोध्या वाले चंपत राय तक समर्थन दे चुके हैं और दूसरी तरफ baba dhirendra shastri कई विपक्षी दलों, विचारधाराओं या उनके नेताओं की आलोचना कर चुके हैं। और दोस्तों, इससे भी ज्यादा बड़ी बात जिससे बाबा का असल एजेंडा बिल्कुल साफ हो गया है, उन्होंने पिछले सप्ताह Raipur में धर्म कर्म की बातें छोड़कर भारत के 73 वर्षीय संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी की जगह, संवैधानिक लोकतंत्र की जगह हिंदू राष्ट्र स्थापित करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा, और मैं कोट करता हूं, लोगों से, लोगों का आह्वान किया कि तुम मेरा साथ दो, मैं तुम्हें हिंदू राष्ट्र दूंगा। तुम मेरा साथ दो, मैं तुम्हें हिंदू राष्ट्र दूंगा। क्या यह किसी धर्मात्मा की आवाज है? क्या यह किसी नागरिक की आवाज है? क्या यह किसी संयत, समझदार, लोकतंत्र में यकीन करने वाले भारत के एक नागरिक की आवाज है? आप साधु हो, संत हो, वैज्ञानिक हो, पत्रकार हो या कोई कुछ भी हो, लेकिन आपको भारत के संविधान के साथ छेड़छाड़ करने, उसको पलट करके और एक दूसरे किस्म का तंत्र खड़ा करने की आजादी किसने दी है?
तो धीरेन्द्र शास्त्री के गुरु कहे जाने वाले स्वामी जो हैं, अगर देखा जाए दूसरे स्वामी जो उनका सपोर्ट कर रहे हैं, राम भद्राचार्य साहब, ये भोपाल में आसन लगाए हुए हैं और वहाँ ये कह रहे हैं कि भोपाल का नाम भोजपाल कर दिया जाए। वो शहरों में लगे हुए हैं। अगर चेला जो है लोकतंत्र को पलटने में लगा हुआ है, हिंदू राष्ट्र बनाना चाहता है, तो गुरु जो कह रहे हैं कि साहब शहरों का नाम बदल दो, इसका मतलब गुरु गुड़ ही रह गए और चेला जो है चीनी बन गया। बहुत एक नामी कहावत है, बहुत ही भोजपुरी इलाके में काफी चर्चित कहावत है कि चेला कैसे आगे निकल जाता है। तो उन्होंने कहा कि होशंगाबाद, एक दूसरा शहर जो Madhya Pradesh का है, उसका नाम नर्मदापुरम रख दिया जाए। ये सब नाम विदेशी आक्रांताओं के दिए हुए हैं। गुरु ने अपने शिष्य की बड़ाई की है और उसके आलोचकों को हिंदू विरोधी, सनातन विरोधी कहा है। दोस्तों, इन दो बाबाओं की कहानी हो गई। अब मैं एक तीसरे बाबा की कहानी भी आपके सामने सुनाना चाहता हूँ जो इन दिनों चर्चा में है, हालाँकि वो अलग कारणों से है। और ये बाबा है गुरु गुरमीत राम रहीम, जो रोहतक की जेल में रेप हत्या के लिए बंद रहा है, कन्विक्टेड है। एक पत्रकार की नृशंस हत्या और दो लड़कियों के साथ बलात्कार के मामले में उसे पिछले दिनों पेरोल पर रिहा किया गया। इस बार उसके डेरा के पूर्व चीफ की जयंती मनाने के लिए उसको पेरोल मिला है, 40 दिनों का। 14 महीने में उसको मिलने वाला ये चौथा पेरोल है। 3 महीने में दूसरा पेरोल है। पिछली बार वो 14 अक्टूबर से 25 नवंबर तक पेरोल पर था, बागपत के इसी डेरे में, जहाँ कल वो किसी कार्यक्रम में तलवार से केक काटता नजर आया। इस कार्यक्रम के ऑनलाइन दर्शक श्रद्धालुओं में हरियाणा के कुछ भारतीय जनता पार्टी के सांसद, सरकार के कुछ पूर्व वरिष्ठ मंत्री और बड़े ओहदेदार शामिल थे। तलवार से केक काटने की शायद ये पूरी दुनिया में पहली तस्वीर है। कई अखबारों में भी छपी है और वेबसाइटों में है, हर जगह दिखाई दे रही है। अकालियों ने कहा, अकाली दल ने, उनके नेताओं ने कहा कि इस बाबा को इतने पेरोल मिल रहे हैं जबकि पंजाब हरियाणा में अनेक लोग जेलों में बंद हैं, ऐसे भी हैं जिनकी सजा की जो मियाद है, अवधि है, वो खत्म हो चुकी है। राम रहीम को हर चुनाव से पहले रिहा किया जाता है, आखिर क्या वजह है? अभी तो कोई चुनाव नहीं है दोस्तों, अभी कोई चुनाव नहीं है, पर रिहा हो गया। कोई खास बात होगी, लेकिन मेरे पास इसकी सूचना नहीं है कि आखिर वो क्या खास बात है। पिछले साल उसे पंजाब के चुनाव से ऐन पहले फरवरी 2022 में फरलो मिला था, फिर अक्टूबर 2022 में फरलो, फिर इसके बाद वहाँ पे हरियाणा के पंचायत चुनाव हो रहे थे, आदमपुर विधानसभा चुनाव जो बहुत क्रूशियल था भारतीय जनता पार्टी के लिए, उसका बाई इलेक्शन था। बाबा को 2017 में दोस्तों हरियाणा सीबीआई कोर्ट ने दो लड़कियों के साथ रेप के मामले में कन्विक्ट किया था, कन्विक्शन उनका हो गया। फिर 2019 में पत्रकार, नामी पत्रकार हरियाणा के रामचंद्र छत्रपति, जो इनको एक्सपोज करने में लगे रहते थे, उनकी हत्या के मामले में तीन लोगों के साथ कन्विक्शन हुआ। कुछ और बाबा भी चर्चा में इन दिनों हैं दोस्तों। रामचरितमानस पर बयान देने वाले बिहार के मंत्री चंद्रशेखर की एक बाबा ने जीभ काटने का आह्वान किया और उनके लिए 10 करोड़ का इनाम घोषित कर दिया कि जो जीभ काटेगा उसको 10 करोड़। अब ये सब भी मामला, कोई 40 करोड़ दे रहा है, कोई 10 करोड़ दे रहा है, कोई 40 लाख दे रहा है, इस तरह की घोषणाएं भी करने वाले लोगों की कमी नहीं है। कोई कहीं का होता है, कोई कहीं का होता है और सब अपने को बाबा कहते हैं। तो ये आखिर टकराव के लिए, हिंसा के लिए, जीभ काटने के लिए, हत्या करने के लिए ये जो आह्वान हो रहे हैं, क्या ये किसी धर्म की चीज है? क्या धर्म इस बात की इजाजत देता है हिंसक आह्वान करने का? मुझे लगता है दोस्तों ये खतरनाक दौर है और ये कहां ले जाएगा हमें और आपको और हमारे राष्ट्र को, ये अभी किसी के पास तस्वीर साफ नहीं है। ये तो भविष्य बताएगा कि हमारा, आपका लोकतंत्र का और हमारे समाज का क्या हश्र हो, होता है। लेकिन याद कीजिए, हमारे ही संविधान में आर्टिकल 51 है और उसका अनुच्छेद 51 A oblique H scientific temper की बात करता है, वैज्ञानिक मिजाज की बात करता है, लेकिन हम इसके ठीक उलट दिशा पर चल पड़े हैं। देखिए आगे क्या होता है। फिलहाल इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।